जय हिंद साथियों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज बात करने वाले हैं BSF Tradesman रिक्रूटमेंट 2024 के बारे में। जी हां दोस्तों, 2024 के रिक्रूटमेंट का शॉर्ट नोटिस है वो बीएसएफ की तरफ से जारी हो चुका है और बहुत ही जल्द आप लोगों के ऑनलाइन फॉर्म भी यहाँ पर अप्लाई होने वाले हैं। लेकिन इस बार कुछ बड़े बदलाव आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं, जिसमें पहला बड़ा बदलाव है कि इस बार सबसे पहले आपका रिटर्न एग्जाम हो सकता है। सीबीटी एग्जाम है वो बीएसएफ इस बार करवाने वाली है। तो दोस्तों रिटर्न एग्जाम का आपका जो कट ऑफ है वो किस अकॉर्डिंग रहता है और कितने नंबर पर बच्चों का Selection होता है, बिल्कुल पिछली जो आपकी रिक्रूटमेंट हुआ है 2023 जिसका फाइनली रिजल्ट आ चुका है और उसकी जो कट ऑफ रही है वो कितनी रही है, तो उस कट ऑफ के बारे में मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी सभी राज्यों के अलग-अलग आपको बताने वाला हूं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये बीएसएफ के रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल साइट है, जिसमें जितने भी आपके ट्रेडमैन 2023 के जो रिजल्ट वगैरह जारी हुए हैं वो सारे रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो एक एक करके मैं सभी राज्यों की जो कट ऑफ है वो आपको बता देता हूँ और इतने नंबर आपको लाने ही पड़ेंगे अगर आपको 2024 में बीएसएफ में ट्रेडमैन के पद पर भर्ती होना है तो इतना स्कोर आपको करना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं बीएसएफ अकेडमी टकनपुर है, उसकी तरफ उसकी साइट पर देखो यहाँ पर रिजल्ट आप लोगों का आ चुका है और ये साइट पर मैंने अब डाउनलोड भी कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिजल्ट जारी हुआ है। ये constable water carrier, constable barber, male washerman, cook, इन सभी ट्रेडों का हुआ है। अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। अलग-अलग कट ऑफ आप लोगों को अलग-अलग राज्यों के यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और ये जो आपका रिजल्ट जारी हुआ है ये जारी हुआ है 28/8/2023 को, जो आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था उसका रिजल्ट है। और ये है आपका ग्वालियर एमपी का रिजल्ट यहाँ पर जारी हुआ है। अगर मैं बात करता हूँ कि कट ऑफ कितनी रही थी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कांस्टेबल वाटर कैरियर की 36 नंबर जनरल की कट ऑफ रही थी। ईडब्ल्यूएस में यहाँ पर एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिले, ओबीसी में वैकेंसी नहीं थी, एससी में भी एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिले और एसटी में भी यहाँ पर वैकेंसी नहीं थी। अगर मैं कांस्टेबल बार्बर की बात करता हूँ तो यहाँ पर जनरल की 42 पे भी बच्चों का यहाँ पर, अ, क्वालिफाई किया गया था। कांस्टेबल वॉशरमैन में 47 नंबर पर भी बच्चों को क्वालिफाई किया गया था। कांस्टेबल कुक में 41 नंबर पर भी बच्चे क्वालिफाई हुए थे और कांस्टेबल स्वीपर में 49 नंबर पर भी बच्चे क्वालिफाई हुए थे। इसके बाद में अगर मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एमपी के मेल कैंडिडेट है, उनकी कट ऑफ है बीएसएफ ट्रेडमैन की, जिसमें कांस्टेबल ट्रेलर कोबलर के लिए, कांस्टेबल Tradesman कोबलर के लिए जनरल की 48 पे बच्चों का Selection हुआ था। कांस्टेबल ट्रेल, ट्रेलर है उसका 49 में हुआ था। कुक का 61 पर कट ऑफ गई थी, वाटर कैरियर की 44 पे गई थी, कांस्टेबल जो वाशरमैन है उसकी 70 नंबर पे गई थी, बार्बर की 61 नंबर पे गई थी, स्वीपर की 76 नंबर पे गई थी और वेटर की 52 नंबर पे कट ऑफ रही थी। अगर यहाँ पर मैं बेंगलोर की बात करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीडीएफ आपके सामने ओपन हो चुकी है और ये यहाँ पर ओडिशा, ओडिशा और बेंगलोर इनकी यहाँ पर कट ऑफ के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। कर्नाटका की है आपके, कर्नाटका स्टेट की कट ऑफ है, उसके साथ ही कर्नाटका के साथ में यहाँ पर एक और राज्य की कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिल जाएगी।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कट ऑफ आप लोगों के सामने है, जिसमें कांस्टेबल कोबलर की 35 पे भी सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल टेलर का 35 पे सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल कुक का 38 नंबर पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है जनरल कैटेगरी से, कांस्टेबल वाटर कैरियर का 35 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल वाशरमैन का 44 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल बार्बर का 35 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है और कांस्टेबल स्वीपर का 50 नंबर पे जनरल कैटेगरी से यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर अदर जो आपके स्टेट है उनके बारे में, तो यहाँ पर फ्रंटियर हेडक्वार्टर गुजरात की कट ऑफ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका फ्रंटियर हेडक्वार्टर बीएसएफ गुजरात है और गुजरात का जो मेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ है वो कितनी रही थी, तो यहाँ पर कोबलर की जो कट ऑफ रही थी वो 36 पे बच्चों का जनरल कैटेगरी से भी सिलेक्शन हुआ था। कांस्टेबल टेलर का 35 नंबर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ था, कांस्टेबल कुक का 38 नंबर पे जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ था, वाटर कैरियर का 35 नंबर पे सिलेक्शन हुआ था, कांस्टेबल वाशरमैन का तिरपन नंबर पर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ था, कांस्टेबल बार्बर का छियालीस नंबर पर यहाँ पर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ था, वही कांस्टेबल स्वीपर का चौवन नंबर पर यहाँ पर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ था, जबकि कांस्टेबल वेटर की यहाँ पर वैकेंसी नहीं थी। अगर मैं दूसरे राज्यों की बात करता हूँ गुजरात के बाद में, तो यहाँ पर फ्रंटियर हेडक्वार्टर जम्मू कश्मीर है, उसकी कट ऑफ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ऑफिशियली कट ऑफ है जो आपको बीएसएफ की ऑफिशियली साइट पे भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेल कैंडिडेट की कट ऑफ है। बिल्कुल अगर मैं यहाँ पर कट ऑफ की बात करता हूँ तो भाई यहाँ से जम्मू कश्मीर से कांस्टेबल कुक की जनरल पे जनरल कैटेगरी से 45 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल वाटर कैरियर का 38 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है, कांस्टेबल वॉशरमैन का इक्यावन नंबर पे हुआ है, बार्बर का जनरल कैटेगरी से 42 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है और स्वीपर का इक्यावन नंबर पे सिलेक्शन हुआ है। इसके साथ ही मैं बात करता हूं दोस्तों बाकी के कुछ राज्यों के बारे में जो अलग-अलग यहां पर आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि मेघालय की बात करता हूं तो भाई मेघालय की जो कट ऑफ देखने को मिलेगी यहां पर आप देख सकते हैं कुक कैंडिडेट की मेल कैंडिडेट की वैकेंसी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कांस्टेबल ट्रेड्समैन फीमेल की वैकेंसी यहाँ पर थी नहीं। और कांस्टेबल मेल कैंडिडेट की अगर वैकेंसी की बात करूँ तो भाई मेल कैंडिडेट की भी वैकेंसी यहाँ पर नहीं थी। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं दूसरे राज्यों के बारे में, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंटियर हेडक्वार्टर पंजाब की कट ऑफ मैं आपको दिखा देता हूँ कि पंजाब में जनरल कैटेगरी से कितनी कट ऑफ रही थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग ट्रेड वाइज बात करेंगे तो कांस्टेबल कोपलर में सैंतालीस, सॉरी सैंतीस नंबर पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ था। कांस्टेबल टेलर की वैकेंसी नहीं थी यहाँ पे। कांस्टेबल कुक का मात्र 35 नंबर पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है जनरल कैटेगरी से। कांस्टेबल वाटर कैरियर का 36 नंबर जनरल से सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल वॉशरमैन का 50 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल बार्बर का 44 नंबर पे सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल स्वीपर का सत्तावन नंबर पे भी यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। अगर मैं इनके अलावा दूसरे राज्यों की भी मैं बात कर लेता हूँ, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग आपको कट ऑफ देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों की कट ऑफ आपको देखने को मिल जाएगी। फीमेल की कट ऑफ है वो मेल कैंडिडेट से भी कम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं बाकी के राज्यों के बारे में भी बात कर लेते हैं, दूसरे राज्य हैं उनके बारे में भी।
अब बात करेंगे हम हम बात करेंगे यहाँ पर राजस्थान की। राजस्थान की कट ऑफ भी आप लोग खुद देख सकते हैं। राजस्थान की बात करते हैं तो यहाँ पर देख, सबसे पहले हरियाणा स्टेट की बात करते हैं, क्योंकि जो जोधपुर हेडक्वार्टर आपका वहाँ से जारी होता है राजस्थान और हरियाणा का रिजल्ट। अगर मैं हरियाणा की रिजल्ट की बात करता हूं तो भाई कांस्टेबल कोबलर और कांस्टेबल टेलर की वैकेंसी यहाँ पर नहीं थी। कांस्टेबल कुक में मात्र छप्पन नंबर पर जनरल कैटेगरी से बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल वाटर कैरियर में छप्पन नंबर पर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल वॉशरमैन में उनहत्तर नंबर पर बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल बार्बर में चौवन नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल स्वीपर का चौहत्तर नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं हम राजस्थान स्टेट की, तो भाई राजस्थान की कट ऑफ भी आप लोग देख सकते हैं। राजस्थान की अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूं तो कांस्टेबल कोबलर की जनरल से उनसठ पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। जनरल कैटेगरी की बता रहा हूं, बाकी कैटेगरीज की कट ऑफ है इससे कम देखने को मिलेगी आपको। अगर कांस्टेबल टेलर की बात करता हूँ तो बासठ नंबर पर बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल कुक की बात करता हूं तो भाई अड़सठ नंबर पर जनरल कैटेगरी से बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। वाटर कैरियर का जनरल कैटेगरी से चौंसठ नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल वाशरमैन का जनरल कैटेगरी से इकहत्तर नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल बार्बर का सत्तर नंबर पर जनरल कैटेगरी से सिलेक्शन हुआ है। कांस्टेबल स्वीपर का सबसे ज़्यादा कट ऑफ रही थी सेवेंटी सिक्स छिहत्तर नंबर पर बच्चों का सिलेक्शन यहाँ पर हुआ है। अगर मैं बात करता हूं छत्तीसगढ़ की, तो भाई छत्तीसगढ़ की कट ऑफ भी आप यहां पर देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ की अगर कट ऑफ बात करता हूं, कुक की मेल और फीमेल दोनों की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे यहाँ पर कि कितनी कितनी कट ऑफ है वो यहाँ पर रही थी। तो देखो कांस्टेबल कोबलर और टेलर की वैकेंसी यहाँ पर नहीं थी, लेकिन कुक की वैकेंसी थी और कुक की जनरल की कट ऑफ है वो मात्र उनचालीस नंबर पर गई थी। वही वाटर कैरियर की सैंतीस पे गई थी, वाशरमैन की सत्तावन पे गई थी, बार्बर की पैंतालीस पे गई थी। और भाई सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ देखने को मिली है वो स्वीपर की मिली है सभी स्टेट में, और स्वीपर की जो कट ऑफ है वो बासठ गई है। इसके अलावा अगर मैं दूसरे राज्यों की भी मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं ये कट ऑफ और भी आप लोगों के सामने है। ये कट ऑफ आपके छत्तीसगढ़ की भी है, ये फीमेल की कट ऑफ है, मेल और फीमेल की अलग अलग कट ऑफ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर न्यू दिल्ली की बात करता हूँ, दिल्ली की बात करता हूँ, तो भाई दिल्ली से यहाँ पर कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं कि दिल्ली की जो कट ऑफ है वो कितनी रही थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिल्ली में सबसे पहले दिल्ली हेडक्वार्टर के अंडर में आता है आपका यूपी स्टेट, और यूपी की कट ऑफ के बारे में जान लेते हैं कि यूपी की जनरल की और उसके अलावा बाकी जो ट्रेड वाइज जो कट ऑफ है वो कितनी रही थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इस पूरी पूरी कट ऑफ आपको डिटेल से और ऑफिशियली बता रहा हूँ। अगर आप बीएसएफ ट्रेडमैन की तैयारी कर रहे हैं तो भाई इस कट ऑफ का आप जरूर देख लेना, और इतनी तैयारी आपको, इतने नंबर आपको लाने ही पड़ेंगे अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग आपको कट ऑफ देखने को मिल जाएगी। मेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ रही है कोबलर की, कोबलर की कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जनरल की सैंतालीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, टेलर में उनसठ नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, कुक का सैंतालीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, वाटर कैरियर का अड़तीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। वाटर कैरियर की बात करता हूं तो यहाँ पर पैंसठ पे हुआ है। बार्बर की बात करता हूं तो अड़तालीस नंबर पे सिलेक्शन हुआ है। स्वीपर की बात करता हूं तो तिहत्तर नंबर पे सिलेक्शन हुआ है। वेटर की बात करता हूं तो अट्ठावन नंबर पे यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। उसके अलावा दिल्ली स्टेट की बात करता हूँ मेल कैंडिडेट की, तो भाई जनरल कैटेगरी कुक का बयालीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, वाटर कैरियर में पैंतीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है। वही बात करते हैं जो आपका वाटर कैरियर उसमें तैयालीस नंबर पे Selection हुआ है। बार्बर का उनचालीस नंबर पे जनरल कैटेगरी से Selection हुआ है। स्वीपर का बावन नंबर पे जनरल कैटेगरी से यहाँ पर Selection हुआ है। तो ये आप लोगों की अलग अलग स्टेट वाइज कट ऑफ है जो कि 2023 के रिक्रूटमेंट की गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात आती है कि तैयारी कैसे करें और क्या करें। तो भाई अगर आप भी बीएसएफ ट्रेडमैन में Selection लेना चाहते हैं तो मैं बिल्कुल आप लोगों को बता देता हूँ, बीएसएफ ट्रेडमैन का हमारा टारगेट बैच है वो वर्दी बैच शुरू हो चुका है। और बिल्कुल सबसे अच्छी बात यह है कि इस बैच में बिल्कुल जीरो से और बेसिक से पढ़ाया जाता है। और आप सभी को पता है ये बेस्ट एग्जाम का प्लेटफॉर्म स्पेशल टारगेटेड और डेडिकेटेड बैच लेके आता है जो कि बीएसएफ ट्रेडमैन को समर्पित है। और ये वर्दी बैच है, ये जब तक आपका फाइनल Selection होगा तब तक आप तैयारी कर पाएंगे, जिसमें ऑल सब्जेक्ट की क्लासें आपको टॉपिक वाइज और बिल्कुल बेसिक से और टारगेटेड तरीके से सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगी। टॉपिक वाइज ही आपको पीडीएफ नोट्स मिलेगा, प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के लिए टायर सीरीज अवेलेबल रहेगी। उसके साथ ही सब कुछ बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको पढ़ाया जाएगा। और ये पूरा का पूरा जो कोर्स है ये आपको घर बैठे मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में दिया जा रहा है। तो अभी जाके बेस्ट एग्जाम का एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और अपनी तैयारी को भाई शानदार तरीके से शुरू कर दीजिएगा। इसके अलावा बुक को लेकर काफी नौजवानों के कमेंट आते रहते हैं कि सर बुक बता दीजिएगा। तो भाई अगर आप बीएसएफ ट्रेडमैन की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन की काफ़ी अच्छी गाइड मार्केट में आ चुकी है, जो कि पहली स्टडी गाइड रहेगी, जिसमें आपको अट्ठाईस सौ प्लस बहुविकल्पीय क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही पूरे के पूरे सिलेबस को डिटेल से इस बुक में दिया गया है। इसके साथ इसका प्रैक्टिस सेट भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, जिसमें 2450 प्लस बहुविकल्पीय क्वेश्चन, 20 प्रैक्टिस सेट भी आप लोगों को दिए जा रहे हैं। तो इन दोनों बुकों का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां जाके आप इन्हें ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और ज़्यादा आप शानदार जानदार कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बीएसएफ ट्रेडमैन भर्ती से जुड़ा आपका कोई भी डाउट रहता है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।